हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ पूजा। Pooja ki rasoi Ghar में आपका स्वागत है। मैं नई नई tips एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जो काम बनाए आपका आसान, घंटों का काम होगा मिनटों में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने ये बोतल ले रखी है, सभी के घर में बोतल मिल जाती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। चलिए मैं चाकू गैस पे गर्म कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। अब चाकू को देखिए इस तरह से रखेंगे ऊपर वाले भाग में और इसको कट कर देंगे। गरम चाकू से आसानी से यह कट हो जाता है। देखिए ये कट हो चुका है, इस तरह से ऊपर का भाग निकल जाएगा। अब चलिए पीछे का भाग कट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से पीछे का करेंगे। चाकू गर्म हो चुकी है। अब इस तरह से इसे कट लगाएंगे। ये भी आसानी से कट हो चुका है। देखिए यह तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं आगे और पीछे का भाग कट मैंने कर लिया है। अब इसे इस तरह से जोड़ेंगे। आप चाहें तो गोंद से भी जोड़ सकते हैं या टेप लगा के भी। मैं आपको टेप लगा के इसमें अभी दिखाऊंगी इस तरह से बनेगा ये। देखिए मैंने टेप लगा दिया है। आप चाहें तो किसी चीज़ से चिपका भी सकते हैं। यह बहुत ही आसानी से बन जाता है। देखिए मैंने इसमें मेथी भरा है, आप कुछ भी इसमें रख सकते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। देखिए मैंने नमक वाला बना लिया, इसमें मैंने नमक रखा है। आप चाहें तो इसमें छेद करके नमक जो खाने वाला डिबिया होता है उस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह का जो नमक होता है छिड़कने वाला, खाने में जब नमक कम होता है तो हम डालते हैं, तो इस तरह से इसको भी बना सकते हैं। उसको छेद करके आप बना सकते हैं इसे, यहाँ छेद करके बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। चलिए अगली ट्रिक देखते हैं। देखिए इस तरह से आपके घर में ब्रश भी रहता है और स्क्रबर भी। इस तरह से रबड़ लगा के आप सफाई वाला बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाता है। जैसे हम बोतल साफ करते हैं तो हाथ नहीं पहुंचता, या डिब्बा कुछ भी साफ करते हैं तो हाथ नहीं पहुंचता। इस तरह से आप रबड़ लगा के स्क्रबर में ब्रश पुराना इस्तेमाल कर सकते हैं और स्क्रबर आसानी से यह बन जाता है। चलिए अगली ट्रिक देखते हैं। बादाम सभी के घर में आता है और बरसात में और सर्दी में इसमें जाले लगने लगते हैं, नहीं तो कीड़े लगने लगते हैं। मैं आपको यह तरीका बता रही हूँ, आसानी से यह हो जाता है। देखिए मैंने पैन में बादाम डाल दिया है, गैस की फ्लेम मीडियम है। इस तरह से इसे ड्राई रोस्ट कर लेना है। इस तरह से आप रखेंगे ड्राई रोस्ट करके तो आपके बादाम कभी नहीं ख़राब होंगे और कीड़े भी नहीं लगेंगे, सालों साल अच्छे बने रहेंगे। चलिए अगली ट्रिक देखते हैं। देखिए यह सस्पिन है। हमेशा हम चाय वगैरह बनाते हैं तो इसका नट ढीला हो जाता है। आप देख सकते हैं इसे हम पीछे से पेचकस से कस देंगे, या अगर आपके पास गाड़ी की चाबी हो गोल वाली तो उससे भी आसानी से कस जाता है, या फिर यूज़ आप कर सकते हैं। यह छोटी सी ट्रिक है, आपके बहुत काम आने वाली है। इस तरह से आप कस देंगे तो आपका काम हो जाएगा आसान, फिर हिलेगा नहीं ये बिल्कुल।
आप देख सकते हैं ये चॉपर है। चॉपर अक्सर सब्जी काटने के या फल काटने के काम आता है, लेकिन मैं आपको एक अनोखी tips बताऊंगी। इसमें आप आटा भी गूँथ सकते हैं। हाँ, आपने सही सुना, मैं इसे आटा गूँथ के दिखा रही हूँ। देखिए, मैंने आटा डालना शुरू कर दिया है। यकीन मानिए, इसमें बहुत ही आसानी से आटा गुथ जाता है। दो व्यक्ति के लिए आसानी से इसमें आटा गुथ जाता है। मैं एक कटोरी आटा आपको गुथ के इसमें दिखाऊंगी। जो लोग बाहर रहते हैं, सिंगल हैं, उनके लिए तो यह बहुत ही अच्छा है। जिनको आटा नहीं गूँथना आता है, इस तरह से डाल के वो आसानी से इसे गूँथ सकते हैं। देखिए, मैंने सारा आटा इसमें डाल दिया है, एक बॉल का पूरा। यह बड़ा वाला है, अगर आपका छोटा वाला हो तो आप कम डालिएगा। पूरा भर के नहीं डालना है, थोड़ा कम ही रखना है, ऊपर खाली रखना है। देखिए, अब थोड़ा सा पानी डालेंगे, एकदम से पानी भी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। देखिए, मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया। अब इसे सेट कर लेते हैं इस तरह से। जो बच्चे बाहर रहते हैं उन्हें आटा गूँथना नहीं आता है, या कोई व्यक्ति बाहर रहता है, सिंगल है, वह आसानी से इस तरह से आटा गूँथ सकता है। चलिए मैं बताती हूँ कैसे इसे करना है। बस इसे अब खींचना है, जिस तरह से चॉप किया जाता है सब्जी, इसी तरह खींच खींच के आपको कर लेना है। फिर देखना है, खोलना है, फिर फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे, यानी थोड़ा थोड़ा पानी दो से तीन बार डालेंगे। इसमें आटा गूँथने में बिल्कुल समय नहीं लगता है, एक से दो मिनट में आटा गूँथ के तैयार हो जाता है और बहुत ही मुलायम आटा गूँथता है। मैं आपको दिखाऊंगी अभी। अब फिर मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और फिर मैं इस तरह खींचने लगी हूँ। देखिए, इस तरह से चलाना है दबा के। आटा बहुत ही मुलायम होता है। एक बार आप कर लेंगे तो बार-बार आप इसी में आटा गूँथेंगे। इसमें लाइट का भी झंझट नहीं है कि लाइट है या नहीं। देखिए, आटा तैयार हो चुका है। इसे निकाल लेते हैं पहले। कितनी आसानी से आटा इसमें तैयार हो जाता है। पहले इसे साइड में रख देंगे। देखिए, एकदम मुलायम आटा गूँथ के तैयार है। मैं आपको इसको दिखाती हूँ। देखिए, आप खुद देख सकते हैं, आपके सामने ही है, कोई कट नहीं है। देखिए, एकदम मुलायम आटा हुआ है। देखिए, मैंने थाली में से निकाल लिया है, आटा गूँथ के तैयार है। देखिए, इसमें भी आटा नहीं लगा है बिल्कुल। अब इसे साइड में कर देते हैं। हल्का सा हाथ में तेल लगाना है, कोई भी ऑयल लगा सकते हैं आप। इस तरह से आप करके रख दीजिएगा। और जब आपको रोटी बनानी हो तो आप सेक सकते हैं आसानी से, एकदम फूली फूली रोटी बनती है, एकदम मुलायम आटा होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आपको विश्वास हो जाएगा। और बहुत ही कम मेहनत में मिनटों में आटा तैयार हो जाता है। इसी चॉपर में, मैंने इसी चॉपर में आपको आटा गूँथ के दिखाया है। यह वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। अगर आपको यह ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। चलिए अगली ट्रिक देखते हैं।
कोई जार और कोई शीशी ऐसी होती है कि जिसमें हाथ नहीं पहुंच पाता। आप देख सकते हैं मैंने पुराना स्क्रबर लिया है और ये कांटा लिया है। इस तरह से आपको इसमें दबा देना है। देखिए स्क्रबर को आप कहीं भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए बोतल, शीशी कुछ भी इस तरह से आसानी से साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। इस तरह से आपका काम आसान हो जाएगा, घंटों का काम मिनटों में। आपको इनमें से कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई है कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए अगली टिप देखते हैं। अगली टिप्स ये है कि बर्तन इधर उधर हम रखते हैं, तो एक तरीका मैं बता रही हूँ। जब डिब्बा इस तरह से खाली डिब्बा हो, जैसे ढक्कन इसका खो गया है, मैंने इसी में सामान रखना शुरू कर दिया है। आप खाली डिब्बे का भी इस्तेमाल करके इस तरह से साइड में रख के रख सकते हैं। चाकू है, स्पैचुला है, चम्मच है, कुछ भी आसानी से रख सकते हैं। चाहे तो इसे सजा भी सकते हैं डिब्बे को। इस डिब्बे का ढक्कन नहीं था, ये खाली था, मैंने इस तरह से इसे यूज़ किया है। आप भी यूज़ कर सकते हैं। आपको इनमें से कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें और अपने फैमिली, अपने दोस्तों में शेयर करें। Like करना बिल्कुल ना भूलें। बाय।